आजकल आप लोग देख रहे होंगे कि ये भी काफ़ी चर्चा में बने हुए हैं। इनका नाम है के चंद्रशेखर राव और जो तेलंगाना राज्य है ना, यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, चीफ मिनिस्टर हैं। तो आज हम लोग इनकी Biography कवर करेंगे, यानी कि इनके बारे में जानेंगे। इससे पहले एक आप लोगों को सामान्य जानकारी बता देता हूँ। आप में से कई लोगों का ये सवाल भी रहता है, क्या बीजेपी को हराया जा सकता है? क्योंकि अभी आप देखिए कि बीजेपी आसमान छू रही है, 303 लोकसभा में उसकी सीटें हैं और 2024 में अब आप देखिए कि हमारे देश में लोकसभा चुनाव होना है, 543 टोटल सीटें हैं लोकसभा में। देखिए बेस झिझक आप समझ लीजिए कि बीजेपी की जगह कोई और पार्टी हो या बीजेपी हो, हराया जा सकता है। अभी भी आप देखिए 40% से कम वोट बीजेपी को मिलता है, टोटल वोट का कह रहा हूं। 60% इसके विरोध में वोट पड़-, पड़ता है। अगर आप सोचिए कि 60% को एक किया जाए, समझ रहे हैं आप, तो बीजेपी हार सकती है। और इससे पहले भी एक उदाहरण हमारे देश में रहे हैं। अभी आप देखिए बीजेपी तो 303 पर पहुंची है, कांग्रेस पार्टी 400 प्लस सीटें हुआ करती थी लोकसभा में, उसे भी गठबंधनों ने पराजित किया है। जब आप देखिए गठबंधन बटे हुए होते हैं ना, जिस सभी राजनीतिक पार्टियां अलग-अलग चुनाव लड़ रही होती हैं, तो वोट बट जाते हैं। और जब एक साथ मिलकर ये चुनाव लड़ेंगी तो आप देखेंगे वोट बटेंगे नहीं और आप देखेंगे एक तरह से जीत हो जाएगी इनकी। अब आप देखिए बिहार में अगर आरजेडी, कांग्रेस और नीतीश कुमार मिलकर लड़ते हैं तो बेशक आप देखिए कि बीजेपी को नुकसान होगा। इसी तरह महाराष्ट्र में अगर आप देखिए कि बीजेपी के खिलाफ महाआघाड़ी जो बनी थी गठबंधन, अगर वो लड़ता है तो बीजेपी को नुकसान होगा। अगर आप लोग पश्चिम बंगाल में देख लीजिए तो अब आप देखिए कि 2019 जैसी स्थिति पश्चिम बंगाल में भी नहीं है। अटल बिहारी वाजपेयी के समय चले जाइए आप लोग, कांग्रेस को हराया ना, इतनी सारी पार्टियों ने आप देखिए गठबंधन किया, सरकार चली भी है। तो ये आप देखिए कि क्या होता है 2024 तक, ये आने वाला वक्त देखने को मिलेगा। और हाँ, एक बात लेकिन समझ लीजिए, कांग्रेस के गठबंधन बिना आप देखिए विपक्ष का एक हो पाना बड़ा मुश्किल है और चुनाव जीत पाना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि अभी भी हमारे लोकसभा में 265 सीटों की लगभग दो सौ पैंसठ सत्तर।
सीटें ऐसी हैं देश में जहाँ कांग्रेस और बीजेपी के बीच डायरेक्ट फाइट होती है, जहाँ इन क्षेत्रीय पार्टियों का कोई आप एक तरह से अस्तित्व नहीं है, तो उसे बिना गठबंधन में लिए गठबंधन सफल नहीं हो सकता है। इसको मुझे लगता है कि हर नेता भी जानते होंगे। कांग्रेस कितनी भी कमजोर हो गई हो, लेकिन अभी भी आप देखते हैं कि राष्ट्रीय स्तर पर उसका एक मंच है, उसके कार्यकर्ता हैं पूरे देश में। और पिक्चर देख लीजिए k_चंद्रशेखर_राव की, ये इनके आप देखिए परिवार है और इनकी पार्टी जो तेलंगाना राष्ट्रीय समिति है ना, उसका चुनाव चिन्ह है ये, और ये तेलंगाना से संबंध रखते हैं। और आप सभी को मालूम है कि 2 जून 2014 को ये तेलंगाना राज्य बनाया गया था। पहले आंध्र प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था और आंध्र प्रदेश आपको मालूम होगा कि भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य है, ठीक है। और हैदराबाद इसकी राजधानी है। आप देखिए छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश से इसकी सीमा लगती है। यहाँ विधानसभा में 119 सीटें हैं, विधान परिषद ही भी है जिसमें 40 सीटें हैं। राज्यसभा में आप देखेंगे 7 सीटें हैं, लोकसभा में आपको 17 सीटें देखने को मिलेंगी। अगर हम लोग k_चंद्रशेखर_राव के पूरे नाम की बात करें कि इनका वास्तविक नाम क्या है, तो कल्वाकुंतला चंद्रशेखर राव इनका पूरा नाम है। शॉर्ट में आप लोग इनका कह देते हैं केसीआर भी कहते हैं, k_चंद्रशेखर_राव भी कहते हैं। और देखिए आप लोग, आप सभी जानते हैं कि वास्तविक नाम होता है आपका, उसके बाद कोई आपको प्यार से किसी और नाम से बुलाने लगता है, घर में किसी और नाम से बुलाने लगते हैं, तो उसी नाम से आप फेमस हो जाते हैं। इनका जन्म 17 फरवरी 1954 में होता है और सिद्धिपेट हैदराबाद भारत में इनका जन्म होता है। हिंदू हैं ये और वेलमा जा, जाति से आते हैं। किससे? वेलमा जाति से आते हैं। और आपको बता दूं ये जाति निजाम के शासनकाल में उत्तर प्रदेश से तेलंगाना, तेलंगाना लाकर बसाई गई थी। इनके पिता का नाम राघवार राव और इनकी माता का नाम वेंकट माँ है और इनके एक भाई हैं बड़े और 9 बहनें हैं, बड़ा परिवार है। इनकी पत्नी का नाम के शोभा और बेटा का नाम के टी रामाराव, राजनेता है, पॉलिटिशियन है, और बेटी का नाम कल्वाकुंतला कविता, ये भी पॉलिटिशियन है, राजनीति से जुड़ी हुई है। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो उस्मानिया विश्वविद्यालय हैदराबाद से इनकी शिक्षा ली हुई है इन्होंने और साहित्य में एमए किया हुआ है। व्यवसाय की बात करें तो राजनेता और सामाजिक कार्यकर्ता हैं और तेलंगाना राष्ट्र समिति के राष्ट्र समिति इनकी राजनीतिक पार्टी है। और आप देखेंगे तेलंगाना में अच्छा प्रभाव है इनका, इसमें कोई दोहराए नहीं होनी चाहिए। अगर हम लोग इनकी राजनीतिक यात्रा की बात करें तो उन्नीस सौ तिरासी में वह तेलुगु देशम पार्टी में शामिल हुए थे और छात्र जीवन से ही राजनीति करना शुरू कर दिए थे। उन्नीस सौ तिरासी में वह आंध्र प्रदेश विधानसभा चुनाव में ए मदन मोहन से पराजित हो गए थे। और आप लोगों के मन में ये सवाल आता रहता है कि विधानसभा चुनाव की अगर हम बात करें, विधायक का अगर चुनाव लड़ना है एमए का, तो आपकी कम से कम उम्र 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र कोई नहीं रखी गई इसमें सीमा, कभी तक आप लोग चुनाव लड़ सकते हैं।
और इसका चुनाव आप देखेंगे विधायक का डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो वोटर सूची में नाम भी जुड़ चुका होगा, वोट डालने भी जाते होंगे आप लोग। और विधानसभा चुनाव करवाता कौन है? तो आप लोग निर्वाचन आयोग सुनते हैं ना, भारतीय निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, वही ये चुनाव करवाता है। चाहे आपका विधानसभा हो, विधान परिषद हो, राज्यसभा हो, लोकसभा हो, राष्ट्रपति हो, उपराष्ट्रपति हो। और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि संवैधानिक संस्था है। अनुच्छेद 324 आप पढ़े होंगे तो आपको मालूम होगा कि इसमें चुनाव आयोग की स्थापना की बात की गई है। 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे। अब आपके मन में यह भी सवाल उठता है कि राज्यों में जो स्थानीय चुनाव होते हैं, सरपंची का हो गया, प्रधानी, या आप देखिए जिला पंचायत, नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम, इनके लिए आप देखिए हर राज्य में आप देखते हैं उनका चुनाव आयोग होता है। उत्तर प्रदेश जाएंगे तो उत्तर प्रदेश निर्वाचन आयोग, समझ रहे हैं आप लोग, सभी राज्यों में अपने होते हैं। फिर आप देखेंगे कि 1985 से 1999 में निन्यानवे तक उन्होंने सिद्धिपेट से चार विधानसभा चुनाव में जीत दर्ज की, चार बार। और उन्नीस सौ सतासी से 1988 में वह एन टी रामाराव की कैबिनेट में सूखे और राहत मंत्री के रूप में काम किया। उन्नीस सौ छियानवे में वह चंद्रबाबू नायडू की कैबिनेट में परिवहन मंत्री भी बने। उन्नीस सन 2000 से 2001 में वह आंध्र प्रदेश विधानसभा के उपसभापति के रूप में भी चुने गए। सन 2001 में उन्होंने तेलुगु देशम पार्टी से इस्तीफा दिया और 2001 में उन्होंने तेलंगाना राष्ट्र समिति की स्थापना की। और 2009 में से वह 2014 तक उन्होंने महबूब नगर निर्वाचन क्षेत्र से संसद सदस्य के रूप में काम किया, लोकसभा सदस्य के रूप में। और लोकसभा सदस्य की अगर बनने की बात करें तो इसमें भी कम से कम आयु आपकी 25 साल होनी चाहिए अगर आपको चुनाव लड़ना है। अधिकतम आप देखिए कोई सीमा यहाँ भी नहीं रखी गई। इनका चुनाव भी जो आपके मतदाता होते हैं, 18 साल के जो लोग हो चुके होते हैं, उन्हीं से चुनाव होता है। फिर आप देखेंगे 2014 में जब तेलंगाना राज्य बनता है तो वो तेलंगाना के पहले मुख्यमंत्री बनते हैं। और 13 दिसंबर 2018 को यहाँ पुनः चुनाव होता है और आप देखेंगे कि यहाँ तेलंगाना के फिर से वो मुख्यमंत्री बनते हैं। क्या बनते हैं? मुख्यमंत्री बनते हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इन्हें कुछ पुरस्कार भी मिल चुके हैं। 2004 में C N N I V N Indian famous choice award भी मिला था। कृषि नेतृत्व पुरस्कार भी 2017 में इन्हें दिया गया था। तो ये शॉर्ट Biography है k. chandrasekhar rao की। और भी किसी के बारे में अगर जानना है, दिलचस्पी है, तो उसका नाम आप लोग बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। और इस तरह के हमारे देखिए पॉलिटिशियन हैं तो हमें मालूम ही होना चाहिए इनके बारे में।